Hello everyone, welcome to reeAcademy. So SSC ने अपना जो कैलेंडर इंट्रोड्यूस किया है उसमें एक बहुत ही शानदार जॉब के बारे में बताया है, वो है IMD scientific assistant job. अभी जो जॉब वैकेंसी है ये फ्रिक्वेंटली नहीं होती है, इसमें गैप आता है हमेशा। और जो लास्ट एग्ज़ाम हुआ था वो 2017 में नोटिफिकेशन आया था और इससे पहले जो एग्ज़ाम हुआ था वो 2012 या 13 में हुआ था। तो काफ़ी गैप के बाद ये जॉब वैकेंसी आती है और ये जॉब इतनी शानदार, इतनी रिलैक्सेशन जॉब है, इतना वर्कलोड इसमें इतना कम होता है कि ये सबसे बेहतरीन जॉब है इस साल के एसएससी कैलेंडर में। और इस जॉब के रिगार्डिंग हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं सैलरी, पर्क्स, क्योंकि इसके रिगार्डिंग अभी भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो मेन स्ट्रीम में नहीं है। तो मैं यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ जितनी भी इंफॉर्मेशन हो सकती है साइंटिफिक असिस्टेंस के रिगार्डिंग वो सारी ही मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करूँ। तो इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको डिस्कस किया था कि क्या क्या यहाँ पे क्राइटेरिया हो सकता है, क्या क्वालिफिकेशन मांगते हैं, तो वो चीज़ें मैंने यहाँ पे डिस्कस किया था, सिलेबस डिस्कस किया था। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो वो जाके देख लो, उसमें आपके लगभग सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि आप एलिजिबल हो या नहीं। अगर आप एलिजिबल हो जाते हो तो आपका जो अफेक्शन है जॉब को लेके, आपका इंटरेस्ट जो है वो बढ़ता है और आप जानना चाहते हो कि पर्क्स क्या है, अलाउंसेस क्या है, सैलरी कितनी बनेगी, ड्यूटीज़ क्या होंगी, काम कितना करना पड़ेगा, कहाँ पोस्टिंग होगी, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे क्लियर करूँगा। तो IMD जो जॉब है, तो कुछ जो बेसिक पॉइंट्स है वो आप पहले देख लो। जो ये जो जॉब वैकेंसी है ये आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, ठीक है। तो आपको जो फैसिलिटीज़ मिलेंगी वो सेंट्रल गवर्नमेंट की ही मिलेंगी, सिंपल बात है ये। इसके बाद ग्रुप बी की जॉब है ये, तो ये जो ग्रुप बी की जॉब होती है वो आपकी नॉन गैजेटेड होती है, ठीक है। नेक्स्ट देखें तो सेवन्थ पे कमीशन के बाद पे लेवल का जो सिस्टम है उसमें देखें तो ये पे लेवल सिक्स की जॉब है, ठीक है। अब पे लेवल सिक्स देखें तो काफ़ी नीचे होता है, लेकिन फिर भी एक डिसेंट सैलरी आपको यहाँ पे मिलती है। इसका जो बेसिक पे है वो अभी के हिसाब से देखें तो अभी पैंतीस हज़ार चार सौ के करीब है, और अगर आप ग्रेड पे देखें तो ग्रेड पे इसका आपको अभी है बयालीस सौ, ठीक है। तो बयालीस सौ ग्रेड पे की जॉब है और पैंतीस हज़ार के आसपास आपको इसका अभी बेसिक पे चल रहा है, तो वो आपको मिलेगा, ठीक है, बेसिक पे। अब हम सैलरी देख लेते हैं, इन हैंड आपको सैलरी कितना मिलेगा। तो सैलरी जो होता है वो आपका बनता है बेसिक पे से, और बेसिक पे आपका अगर मैंने बोला पैंतीस हज़ार चार सौ है। इसके बाद डियरनेस अलाउंसेस जो कि अभी ट्वेंटी एट परसेंट चल रहा है, तो वो आपको मिलेगा बेसिक पे का। देन हाउस रेंट वाला एच आर ए, और जो एच आर ए है ये आपको तीन कैटेगरी में मिलता है, नाइन परसेंट, एटीन परसेंट और ट्वेंटी सेवन परसेंट। अभी ये परसेंटेज चल रहे हैं एच आर ए का, और ये डिपेंड करता है कि आप किस सिटी में आपकी कहाँ पे पोस्टिंग है। ट्वेंटी सेवन परसेंट जो है वो आपका मुंबई, दिल्ली ये ये एरियाज़ हो गए, और एटीन परसेंट ये आपका हो गया जैसे पटना, लखनऊ ये, और नाइन परसेंट आपके छोटे छोटे जो डिस्ट्रिक्ट वगैरह है वहाँ पे। तो तीन कैटेगरी में आपको एच आर ए मिल सकता है यहाँ पे। इसके अलावा ट्रैवल अलाउंसेस मिलता है आपको, और इसके अलावा आपको यहाँ मिलता है अदर्स में, अगर आप हिल एरियाज़ में हैं, फॉर एग्जांपल आप टेहरी वगैरह में हैं तो वहाँ पे। इसके अलावा रिमोट कोई एरिया है तो उसका अलग, या जहाँ का, काम करने की कंडीशन बहुत ही हार्श है तो हार्ड एरिया अलाउंस भी मिलता है आपको, ठीक है। और इन सबको अगर आप कंक्लूड करोगे तो आपका जो, अगर मैं यहाँ पे पटना लेके चल रहा हूँ क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन जो मुझे मिलती है, जो मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवाता हूँ, वो मेरे खुद के रिलेटिव जो कि इस जॉब में अभी सर्व कर रहे हैं, वो अगर मैं बताऊँ पटना में सर्व कर रहे हैं तो पटना के अकॉर्डिंग अगर मैं देखूँ तो ये जो आपका टोटल बन के आता है वो बनता है आपका फोर्टी नाइन थाउजेंड से फिफ्टी थाउजेंड के बीच में, ठीक है। अगर आप जब आप ज्वाइन करोगे, ठीक है, जब आप ज्वाइन करोगे तब ज्वाइनिंग के बाद आपको ये सैलरी देखने को मिलेगी। इसमें फिर आपका यहाँ पे एन पी ए जो, जो पेंशन स्कीम है वो कट जाता है टेन परसेंट, ठीक है, तो वो आपका हट के इतना आपको देखने को मिलेगा। तो ये तो हो गया आपका सैलरी, ये सैलरी कितना मिलेगा, ठीक है। तो सैलरी आपको ज्वाइनिंग करने के साथ फिफ्टी थाउजेंड के आसपास आपकी सैलरी रहेगी। अब ये जो सैलरी है जैसे कि मैंने बताया D A, H R A, travel allowances, ये हिल एरियाज़ के सबको सब डिपेंडेंट है, ठीक है, सब डिपेंड करता है कि आपके पोस्टिंग कहाँ पे हुई है। तो पोस्टिंग के अकॉर्डिंग देखें तो आपकी अगर नाइन परसेंट वाले एरिया में पोस्टिंग हो तो आपकी सैलरी यहाँ पे पैंतालीस हज़ार के आसपास मिनिमम बनेगी ही बनेगी, ठीक है, और मैक्सिमम आपकी पचास से पचपन साठ के पास बनेगी, ठीक है। अगर आपकी पोस्टिंग दिल्ली के एरिया में हो गई है तो आपकी सैलरी साठ हज़ार के आसपास बनेगी। तो ये एक सैलरी है जो आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा आपका तीन बार इंक्रीमेंट लगता है महंगाई भत्ता, ठीक है, अलाउंसेस में, और ये जो इंक्रीमेंट होता है आपका थ्री परसेंट का होता है। तो हर साल आपको एक तो एक जनवरी को और एक है आपका एक जुलाई को, ठीक है, तो तीन परसेंट का इंक्रीमेंट ये आपका मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है, अलाउंस डियरनेस अलाउंसेस में। तो सैलरी आपकी बढ़ी और हर साल, ठीक है, हर साल आपकी सैलरी में इंक्रीमेंट होता है, ठीक है। तो अगर इस साल आपकी पैंतालीस है तो अगले साल छियालीस, सैंतालीस, इस तरह से सैलरी आपकी बढ़ती रहती है। तो ये तो आपका सैलरी का क्राइटेरिया हो गया। इसके अलावा देखें तो और क्या-क्या अलाउंसेस मिलते हैं, तो देखिए यहाँ ना यहाँ पे आपको घर ना कार, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाली, ठीक। यहाँ आपको मिलेगा क्या एक्स्ट्रा चीज़ें, तो एक्स्ट्रा में आपको मैक्सिमम टू चाइल्ड के लिए आपको यहाँ पे एजुकेशन अलाउंस मिलेगा, एजुकेशन अलाउंस मिलेगा, ठीक है। अब ये एजुकेशन अलाउंस कितना होता है, तो एक के लिए होता है आपका यहाँ पे सत्ताईस हज़ार और दो के लिए आपका यहाँ पे हो गया चौवन हज़ार पर एनम। तो एक साल में आपको फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ आपको बच्चों की पढ़ाई के लिए मिलेगा। नेक्स्ट मेडिकल फैसिलिटी मिलेगी आपको। तो मेडिकल फैसिलिटी में आपकी वाइफ, आपके बच्चे, आपके पेरेंट्स, इनको इंक्लूड किया जाएगा। तो यहाँ पे जिस तरह के, यहाँ जैसे आपने ई एस आई हॉस्पिटल्स वगैरह सुने होंगे, तो सेंट्रल गवर्नमेंट में सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम के अंडर, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम के अंडर सेंट्रल गवर्नमेंट की बहुत सारी सेंट्रल गवर्नमेंट स्टाफ के लिए हॉस्पिटल्स होती है, और जहाँ हॉस्पिटल ना भी हो तो वहाँ पे प्राइवेट हॉस्पिटल जैसे पारस वगैरह भी, ये हॉस्पिटल भी सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम के अंडर इलाज करती है, तो आपको वहाँ पे इलाज मिल जाएगा, ठीक है। और ये इलाज बहुत ही सस्ते होते हैं, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा, फिफ्टी परसेंट से भी कम, मतलब कि अगर आपका दस लाख का कोई इलाज है तो वो आपका तीन लाख, ढाई तीन लाख में इस इन हॉस्पिटल्स में बन जाएगा। उसके लिए आपको सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ कार्ड बनवाना पड़ेगा, ठीक है। उसमें आपके वाइफ, आपके या तो हस्बैंड, बच्चे और आपके पेरेंट्स भी इंक्लूड होंगे। और इस हेल्थ कार्ड के लिए आपकी सैलरी से लगभग साढ़े चार सौ रुपये, ठीक है, पर मंथ डिडक्ट किए जाएंगे। तो एक एजुकेशनल अलाउंस हो गया, एक मेडिकल अलाउंस हो गया। इसके बाद अगर आपका ट्रांसफ़र वगैरह हुआ है कहीं, ठीक है, तो उसके लिए अलाउंस मिलेगा आपको जाने आने के लिए। ट्रैवल अलाउंस भी होता है, ठीक है, ट्रैवल अलाउंस या टूर अलाउंस बोलते हैं। इस जॉब में ना, जॉब की जो ड्यूटीज़ है, जो वर्क कल्चर है, उसके लिए हम एक अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर देखें तो इस जॉब में क्या है ना कि आपको अलग अलग सेंटर्स पे, ऑफिस में जाके ट्रैवल करना पड़ता है, टूर करना पड़ता है और वहाँ जाके डाटा कलेक्ट करना पड़ता है। तो ऐसा आपके साथ भी होगा। और जब आप जब आप किसी जगह टूर पे जाओगे तो वहाँ पे आपको टूर अलाउंसेस भी मिलेंगे, ठीक है। आपको आने जाने, रहने खाने का, इस सब का खर्च भी गवर्नमेंट ही देगी। इसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा LTC, लीव ट्रैवल कंसेशन, ठीक है, लीव ट्रैवल कंसेशन मतलब आप छुट्टी पे जा सकते हो, आपको उसके लिए पैसे भी मिलेंगे और आपका जो हॉलीडे होगा उसका जो फेयर होगा, ठीक है, अगर आप बस से जा रहे हो तो बस, ट्रेन से जा रहे हो ट्रेन, अगर आप एयर से जा रहे हो तो एयर का, तो ये सारे ही आपको यहाँ पे फैसिलिटी मिलेंगी। इसके अलावा अगर आपने आपकी बहुत सारी हॉलीडेज़ आपने बचा के रखी है तो उसका आपको लीव इनकैशमेंट भी मिल सकता है। फॉर एग्जांपल अगर आपने मंथ में बहुत, आपके साल में दस छुट्टी है आपने बचा के रखी है तो उस दस छुट्टियों को आप कैश में भी कन्वर्ट करवा सकते हो। तो ये चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे इस जॉब में मिलने वाली है। इसके अलावा जो अदर फैसिलिटीज़ होती है, कार, घर, फ़ोन, ये सब आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। एक सिंपल डिसेंट बहुत ही शानदार सी जॉब है जहाँ पे आपको बहुत ही कम वर्कलोड के साथ ये टोटल फैसिलिटीज़ मिलेगी, ठीक है। और अगर आपका कोई क्वेश्चन हो, डाउट हो इस वैकेंसी को लेकर, इसके लिए कोई इन्फॉर्मेशन आप जानना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, मैं सबके ऊपर एक वीडियो बना के आपको यहाँ पे ज़रूर जानकारी दूंगा। तब तक के लिए ज्वाइन कर लीजिए reeAcademy को, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। तब तक के लिए ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए। Thank you.